Good morning everyone. Market दोस्तों फिर से नीचे की तरफ जाती हुई नजर आ रही, क्या इसके पीछे अपडेट्स निकल के सामने आई, क्यों मार्केट ऐसे यहाँ पे करेक्शन दिखा रही है और बाद में थोड़ा रिकवर होती हुई भी नजर आई है। कहीं ना कहीं दो बड़ी न्यूज़ें निकल के सामने आई है, वो भी आपको बताने वाले हैं। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट। सबसे पहले बात करेंगे बिटकॉइन की। तो इकसठ हज़ार दो सौ साठ पे प्राइस आ चुका है, काफ़ी दबाव बनता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। और ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात की जाए तो यहाँ पे जीरो पॉइंट इकतीस परसेंट अप में है, यानी कि एक अच्छा सिग्नल भी यहाँ पे मिल रहा है। तो चलते हैं ट्विटर पे, लेकिन उससे पहले मीम कॉइन्स का क्या हाल है थोड़ी वो भी नज़र मार ली जाए। तो यहाँ पे 22 की सीरीज Shiba Inu coin के अंदर है और Floki Inu coin की बात करें वन सेवन की सीरीज है। Pepe Inu coin ये इसके अंदर गिरावट ज़्यादा दर्ज नहीं हो रही है, ये बार बार ग्रीन सिग्नल देने की कोशिश कर रहा है। मतलब जब मार्केट बढ़ेगी तो ये कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा पंप होने की संभावना यहाँ पे नज़र आ रही है। 79 की सीरीज है। तो चलते हैं दोस्तों ट्विटर पे क्या अनाउंसमेंट है, दो जो बड़ी न्यूज़ हैं वो आपको देते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए ताकि आपको लगातार ऐसी अपडेट्स मिलती रहे। और टेलीग्राम का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाके फटाफट उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले जो करेक्शन बना उसके पीछे की वजह जानते हैं और उसके बाद दूसरी न्यूज़ जानेंगे। जो वजह है, Robinhood reports 26 billion worth of crypto currency under custody in quarter one. तो यहाँ पे रॉबिनहुड ने दोस्तों जो एक्सचेंज है बड़ा, उसने कहा है कि उसका क्वार्टर वन के अंदर ही 26 बिलियन जो वर्थ की उसकी क्रिप्टो करेंसीज है वो अंडर कस्टडी है। तो कहीं ना कहीं एसईसी ने यहाँ पे बड़ी कार्रवाई की, उसने इस न्यूज का खुलासा किया। और ठीक है, इतनी बड़ी अब दबाव जब उसके एक्सचेंज के ऊपर बना तो कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर पैनिक ट्रिगर तो होना था, तो वही देखने को मिला। प्राइस दोबारा से नीचे की तरफ आया काफ़ी। और उसके बाद क्या हुआ, जब अभी रिकवरी शुरू हो चुकी है ना, उसके बाद क्या हुआ, USA house vote to overturn SEC rules. तो यहाँ पे क्या हुआ, यूएसए के अंदर वोटिंग हुई, जो एसईसी जो है, जो Cryptocurrency के रिलेटिव यहाँ पे वादा डालती है, high regulate financially firm from holding bitcoin and crypto. तो वहाँ पे वोटिंग की गई कि इसको बदला जाए, एसईसी के जो रूल्स हैं उसको चेंज किया जाए, यानी कि Cryptocurrency के अंदर जो रुकाव-, रुकावटें यहाँ पे डाल रही है एसईसी, उसको हटाया जाए इस रुकाव-, इसको रुकावट डालने से। तो ये एक बड़ी और गुड न्यूज कही जा सकती है, जो कि एक हॉर्स पहले ये न्यूज निकल के सामने आई है कि वोट वहाँ पे हो चुकी है कि एसईसी को हटाया जाए, जो क्रिप्टो के अंदर वादा डाल रही है उसको यहाँ से साइड में किया जाए, मतलब जो उसके रूल्स हैं उनको चेंज किया जाए।
कि जो वर्क ये लोग कर रहे हैं, जो भी है रॉबिन हुड पे जो उसको कार्रवाई की है, उसको वापस से कहा जाए कि कस्टडी से बाहर किया जाए, जो उसका इतनी बड़ी जो करेंसी उसकी जो रोक रखी है उन्होंने 26 बिलियन वर्थ कोई छोटी मोटी बात नहीं है। तो इसका पैनिक ट्रिगर तो होना ही था, क्योंकि पिछली आ, पिछले दो तीन दिन पहले एक न्यूज़ निकल के सामने आई कि एसईसी ने लास्ट शूट द्वारा मतलब नोटिस भेज दिया रॉबिन हुड को, तो उस वजह से भी एक पैनिक ट्रिगर हुआ था। तो ये भी एक पैनिक ट्रिगर था, लेकिन राहत की सांस भी यहाँ मिलती हुई नज़र आ रही है यूएसए की तरफ से। जो वहाँ पे वोट हो रही है वो अच्छे के लिए ही हो रही है, तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है। और पहले दो दिन पहले जो दबाव बना था वो इंटरेस्ट रेट को लेके बना था कि इंटरेस्ट रेट घटाया नहीं जाएगा, यहीं रखने की कोशिश कर रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि बढ़ने ना दिया जाए, बढ़ने की आशंका उन्होंने यहाँ पे व्यक्त की थी, उस वजह से एक पैनिक ट्रिगर था। तो कोई बड़ी ऐसी अपडेट्स नहीं है जिससे कोई बहुत ज़्यादा डरने की या घबराने की ज़रूरत हो। एक दो न्यूज़ हैं, एक दो दिन के अंदर ये और सॉल्ड आउट हो जाएंगी ये जो प्रॉब्लमें आ रही हैं, और उसके बाद मार्केट को बढ़ना ही है, बुलिश ही रहने वाली है मार्केट, जो कि हाल्विंग के बाद जैसा होता है वैसा ही होएगा। हो सकता है थोड़ा टाइम यहाँ पे लग जाए, क्योंकि हांगकांग का ईटीएफ भी दोस्तों इनफ्लो बढ़ता जा रहा है। तो कब तक यहाँ पे रोकेंगे इस मार्केट को, ये रुकने वाली नहीं है, इसको बढ़ना ही है। तो ये थी दोस्तों अपडेट cryptocurrency के रिलेटेड। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने मीम कॉइन्स के अपडेट लेके आएंगे। Thank you for watching.